Dear students, मुझे आपसे इस मॉड्यूल में Pre-School Pragmatic and Semantic Development पे बात करनी है। प्रैग्मेटिक से मुराद the language in use. Pragmatics जो है वो लैंग्वेज के कॉन्टेक्स्ट, लैंग्वेज यूज़र्स और लैंग्वेज के कॉन्टेक्स्ट पे बात करती है, और सिमेंटिक्स से मुराद study of meanings, study of words meaning. So जो बच्चे हैं, children learn the language through conversation, वो गुफ्तगू करके लैंग्वेज uh, सीखते हैं और लाजमी तौर पर वो उनसे गुफ्तगू करते हैं जो उनके आसपास होते हैं, जो वालिदैन होते हैं या उनके सिबलिंग्स होते हैं, छोटे बड़े बहन भाई होते हैं। आ, और ये जो बातचीत करना, लैंग्वेज सीखना होता है, ये लाजमी तौर पर बच्चे अपनी टर्न लेकर, अपनी बारी लेकर, यानी वन बाय वन या जैसे बात करते हैं तो इस तरह वो लैंग्वेज सीखते हैं। और ऐसे इस तरह की जो लैंग्वेज उनकी डेवलप होती है तो प्री स्कूल पीरियड में उनकी twenty to thirty percent language वो मतलब प्री स्कूल लैंग्वेज वो सीख लेते हैं इस तरह कन्वर्सेशन से और अपने सिबलिंग से या पेरेंट्स से बातचीत करके। तीन साल की उम्र में बच्चे वो मोनोलॉग्स यूज़ करते हैं। मोनोलॉग्स से मुराद ख़ुद कलामी है। आ, वो आ, तमाम एक्टिविटीज़ में जब वो अकेले होते हैं वो ख़ुद कलामी करते हैं, अपने आप से गुफ्तगू करते हैं, बेड टाइम या किसी और जगह या किस तरह, तो वो आपस में अकेले खेलते भी रहते हैं या आपस में वो ख़ुद कलामी करते हैं। और चार साल की उम्र में बच्चे जो है वो मोनोलॉग में सेलेक्टिव हो जाते हैं। वो आ, कुछ थोड़ी सी उनकी लैंग्वेज मैच्योर होती है, वो थोड़ा सा डायलॉग की तरफ बढ़ते हैं, उनके सोशल इंटरेक्शन बढ़ जाता है अपने पेरेंट्स से, केयर गिवर से। तो वो बाज़ बच्चे जो है वो सॉन्ग्स की की तरफ से ख़ुद कलामी करते हैं, बाज़ बच्चे आ, कुछ वर्ड्स बोलते हैं, कुछ नॉनसेंस वर्ड्स बोलते हैं, और फिर आहिस्ता आहिस्ता उनके डायलॉग जो बढ़ते हैं अपने पेरेंट्स से या केयर गिवर से, तो वो सोशल हो जाते हैं। और वो डायलॉग डायलॉग से मुराद दो लफ्ज़, दो लोगों के दरमियान गुफ्तगू, तो वो मतलब इस तरह उनकी लैंग्वेज थोड़ी सी रिफ़ाइन होती जाती है और वो डेवलप होती जाती है।
और ये कई सालों तक बच्चे इस इस तरह के प्रोसेस में एंगेज रहते हैं और बाद में वो आ, कुछ टॉपिक्स, मतलब है कि जब फ़र्ज़ करें चार साल का बच्चा हो जाता है तो वो किसी टॉपिक पे भी चंद जुमले बोल सकता है और वो अपनी टर्म में दो तीन दफ़ा जो टर्म अगर लेगा तो वो उस टॉपिक पे रहेगा। हाँ, इसके बाद चूँकि उसका नॉलेज इतना नहीं होता, उसकी लैंग्वेज भी इस तरह डेवलप नहीं होती, लिहाजा वो अपने टॉपिक पर भी रहना उसके लिए मुश्किल होता है। लेकिन ये है कि वो उस फोर इयर्स की एज तक उनकी लैंग्वेज काफ़ी हद तक डेवलप हो चुकी होती है और लैंग्वेज डेवलप करने का जो सबसे बड़ा सोर्स है वो कन्वर्सेशन है, वो गुफ्तगू है। तो वो चाहे वो अपने वालिदैन से करे या अपने छोटे बड़े बहन भाइयों से करें या वो किंडरगार्टन लेवल पे जब जाए या स्कूल, तो वो वहाँ वो आपस में उनसे बातचीत करे, तो कन्वर्सेशन से वो सीखते हैं। और ये जो कन्वर्सेशंस है उनके टॉपिक्स में शिफ्ट भी होती है, यानी वो टॉपिक्स उनके बदलते भी रहते हैं, उनकी बातचीत में उनके टॉपिक्स में तब्दीली आती रहती है। और यंग चिल्ड्रन जो होते हैं वो किसी टॉपिक को इंट्रोड्यूस करवाएं तो उनको डिफ़िकल्टीज़ होती हैं मेंटेन रखने में दो तीन टर्म्स के बाद। मैंने जैसे बताया कि उनके नॉलेज अभी उतना या उनकी लैंग्वेज के जो वर्ड्स की जो वो वोकेबलरी है, लेक्सिकॉन है जो, वो उतनी डेवलप नहीं हुई होती कि वो किसी टॉपिक को लंबे अरसे तक या ज़्यादा देर तक या उसके वो कॉम्प्लेक्स आइडियाज़ को वो ज़्यादा देर तक शेयर कर शेयर कर सकें। और वो ज़ाहिर है ये डायलॉग के ज़रिए वो एक दूसरे के साथ बिज़ी होते हैं और सीखते हैं। लेकिन जब उनकी एज बढ़ती है मज़ीद तो फिर वो अपने टॉपिक पे मेंटेन को मेंटेन रखते हैं और वो फिर उस पर रह सकते हैं। और उनकी और ये जो तीन या चार साल की उम्र में उनके में ये सलाहियत डेवलप हो जाती है कि दो तीन टर्म्स तक या दो तीन टर्म्स तक वो अपने टॉपिक पे रह सकते हैं, यानी कुछ जुमले वो अपने टॉपिक पर बोल लेते हैं। और वो इसके बाद वो इसके साथ साथ वो लैंग्वेज के सोशल एस्पेक्ट से भी उनको वाकफियत होती जाती है, तो वो सोशल वर्ड्स भी बोलना शुरू कर देते हैं। और जो उनके जनरल अटरेंस है as a clear, well done या वेल फॉर्म्ड होना शुरू हो जाते हैं, तो मतलब कुछ थोड़ा सा सोशल हो जाते हैं।
और चार साल की एज में वो मदर सी लैंग्वेज, मदर सी लैंग्वेज वो होती है जो मामा लैंग्वेज जिसे कहते हैं। जैसे माँ अपने बच्चे से पूछती है माम लेना है या कुछ इस तरह की, तो वो जो जो चार साल की एज के बच्चे हैं वो छोटे बच्चों से माँ की तरह की लैंग्वेज बोलते हैं, माम लेना है या कुछ इस तरह के ही। तो इस तरह उनकी ये मतलब है प्री स्कूल उनकी प्रैग्मेटिक्स एंड Semantic Development. मैंने आपको बताया कि जो प्रैग्मेटिक है वो लैंग्वेज इन यूज़ है, ये कॉन्टेक्चुअल है, ये टाइम टू टाइम इसके चेंज होता रहता है इसका कॉन्टेक्स्ट इस लिहाज से। और सिमेंटिक्स जो मीनिंग्स हैं वो क्या हैं, वो उनके लेक्सिकल लेक्सिकल मीनिंग्स होते हैं जो वोकेबलरी में या डिक्शनरी में या लुग़त में यूज़ किए गए होते हैं। और जो इसी एज में वो अपने जो लिसनर्स होते हैं उनके साथ अपने जो आइडियाज़ हैं शेयर करते रहते हैं और उनके उनमें जो जो फोर चार साल की एज में वो थोड़ा सा मैंने आपको बताया कि वो आ, उनको थोड़ा सोशल हो जाते हैं। So please give me please या इस तरह के जो सेंस हैं जो दूसरों से वो इस सेंस में बात करना शुरू होते हैं। इससे पहले हालांकि वो थोड़ा उनका कमांड वाला स्टाइल होता है, लेकिन जब इस लेवल पे वो पहुंचते हैं चार साल की एज में, वो सोशल होते हैं और वो वही लैंग्वेज यूज़ करते हैं और वही वर्ड्स यूज़ करते हैं जिससे एक मैनर्स ज़ाहिर होते हैं। तो ये थी Pre-School Pragmatic और एंड Semantic Development जिस पे मैंने आपसे बात की।